जय हिंद, जय शिक्षक। साथियों welcome back to my channel. विभाग ने जो हमें मैथ किट प्रोवाइड की है, आज मैं उसके जो रिमेनिंग किट्स रह गई थी उनका डेमो मैं यहाँ शेयर कर रही हूँ। कक्षा शिक्षण के दौरान जो गतिविधि होगी वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी, तो मेरे चैनल पर बने रहिएगा। चलिए शुरू करते हैं अपना वीडियो। मैथ किट का नेक्स्ट आइटम है संख्या कार्ड और पासे, जो कि पैंसठ संख्या कार्ड हैं, उसमें चार पासे हैं। ये देखिए, ये कुछ कार्ड्स हैं जिसमें नंबर्स हैं और ये डाइज हैं, चार डाइज हैं इसमें। ये मैं आपको खोल के दिखा रही हूँ, ये खुल गए हैं। अब आप इनको देखिए कि इसमें नंबर्स लिखे हुए हैं, जैसे कि वन सेवन इस तरह सिक्स फाइव इस तरह के नंबर हैं। और इसके बाद इसमें सिंबल बने हुए हैं, प्लस के माइनस के, ऐड है, घटा लिखा हुआ है, इस तरह के सिंबल हैं। और इसके बाद ये वन टू थ्री ये भी नंबर के हैं। और साथ में ये एक इस तरह का डाइस है जैसे लूडो में होता है, डॉट्स बने हुए हैं नंबर्स के। अब हम इसका यूज़ देख लेते हैं। मान लीजिए हमने पासे को चला, देखिए इस तरह मान लीजिए बच्चे ने पासे को चला तो यहाँ आया सेवन प्लस टू, तो सेवन प्लस टू कितना होता है, नाइन। तो इस तरह कार्ड में से बच्चा देखेगा सेवन प्लस टू होता है नाइन। इस तरह बच्चा सीखेगा। इसी तरह इसमें कार्ड्स में माइनस के और एडिशन के सिंबल दिए हुए हैं। अब इससे एक चीज़ और देखी जा सकती है, ये सारे कार्ड्स हैं, आप देख सकते हैं कि जैसे मान लीजिए कुछ नंबर्स हैं, हम इनसे पूर्ववर्ती और अनुवर्ती संख्याएं भी सिखा सकते हैं या बीच में कौन सी संख्या आ रही है ये भी सिखा सकते हैं। मान लीजिए हमें बताना है कि पैंतीस के बाद क्या आता है, तो छत्तीस आता है। बच्चा ये कार्ड ढूंढकर हमें दे देगा कि ये छत्तीस आता है, छत्तीस के बाद सैंतीस आता है। अब इसके बाद यदि हम बीच का नंबर हटा दें और ये भी पूछ सकते हैं कि पैंतीस और सैंतीस के बीच में क्या है, तो छत्तीस आता है। तो इस तरह इन संख्या कार्ड्स की मदद से बच्चों के काफ़ी कंसेप्ट्स क्लियर हो जाते हैं। अब इस मैथ किट का नेक्स्ट आइटम देखते हैं। ये देखिए ठोस आकृतियों वाली किट है जिसमें कुल ठोस बीस आकृतियाँ दी गई हैं और ये बीसों आकृतियाँ वेलक्रो सब्सटेंस से बनी हुई हैं। इनके ऊपर वेलक्रो सब्सटेंस लगा हुआ है, ये आपस में एक दूसरे से चिपकी हुई हैं। ये मैंने एक बार में ही निकाला है और ये देखिए आप, पूरा एक ही बार में बॉक्स खाली हो गया, किट पूरी खाली हो गई है। आप देख सकते हैं आपस में अच्छी तरह से चिपके हुए हैं। इनमें सारे शेप दिए हुए हैं, ये थ्री डी शेप हैं। आप देख सकते हैं ये बेलन है, ये बॉल है, इसके बाद ये कोन है, कोनिकल शेप है, थ्री डी शेप्स दिखा रहे हैं ये। ये डिस्क शेप है और इसके बाद और देख लेते हैं, ये रेक्टेंगुलर है, घनाभ है ये, यानी कि क्यूबॉइड, ये भी क्यूबॉइड है। इसके बाद इसमें कुछ क्यूब भी दिए गए हैं, थ्री डी शेप्स हैं क्यूब, जिनमें हाइट और लंबाई और चौड़ाई बराबर होती है, थ्री डी शेप्स हैं। अब इनकी हेल्प से हम कोई भी शेप बना सकते हैं, क्योंकि ये वेलक्रो है तो ये आपस में आराम से चिपक रहे हैं। देखिए आराम से ये चिपकते जा रहे हैं। अब मैं एक आपको शेप बनाकर बता रही हूँ।
इसमें मैंने कुछ बेलन शेप ले लिए हैं, ये देखिए, और एक स्फेरिकल यानी कि गोला ले लिया है, बॉल शेप ले लिया है। इसे देखिए एक इंसान की तरह आकृति बन गई है। अब इसके ऊपर मैं एक कोनिकल शेप लगा देती हूँ तो ये एक स्केयरक्रो की तरह दिख रहा है। अब हम बच्चे से पूछ सकते हैं कि ये इसमें हमने कौन-कौन से शेप यूज़ किए हैं और किस शेप की कितनी संख्या है। बच्चे भी खुश और आप भी खुश, क्योंकि बच्चे भी सीख रहे हैं और उन्हें मज़ा भी आ रहा है। तो ये आनंद के साथ उन्होंने ये सीख लिया, सारे शेप सीख लिए। अब नेक्स्ट देख लेते हैं कि ये है स्टैम्पिंग पात्र, जिसमें कि कुछ स्टैम्पिंग पात्र हैं, दो स्टैम्पिंग पात्र हैं जिनमें डिफरेंट कलर हैं और प्लस कुछ आकृतियाँ हैं, स्टैम्प हैं जिनसे हम स्टैम्पिंग करेंगे और बच्चों को भी करना सिखाएंगे। बच्चे इसको करके बहुत खुश होते हैं, डिफरेंट डिज़ाइंस बनाते हैं। ये देखिए, ये मैं आपके सामने ओपन कर रही हूँ। ये है, ये जो स्टैम्प कलर जो होगा, जिससे कलर बच्चे यूज़ करेंगे, जिस पर स्टैम्प लगाएंगे। ये बा-, इसके बाद ये शेप है, डिफरेंट शेप्स। ये, ये आप इसमें देखिए, ये जो शेप है नीचे से रेक्टेंगुलर बना हुआ है। जब आप इसको इस स्टैम्पिंग पैड पर रखेंगे तो इसी कलर का और इसी शेप की आकृति कॉपी पर बन जाएगी। इसके बाद नेक्स्ट देखिए स्टार शेप की आकृति है, ये स्पिंडल शेप आकृति है, तरकू के आकार की आकृति है। इसको भी जब आप इस तरह यूज़ करेंगे तो इसी शेप की बनेगी। इसके बाद जो नेक्स्ट शेप है वो नीचे से ट्रायंगल है। जब इसको यूज़ करेंगे तो कॉपी पर ट्रायंगल शेप्स बनेंगे। ये सेमी सर्कल है, अर्धवृत्ताकार आकृति। तो जिस तरह की आकृति दी गई है, ये पूरा सर्कल है, फुल सर्कल है और ये स्क्वायर शेप आएगा इससे। तो अब चलिए इसका यूज़ देख लेते हैं। मान लीजिए कॉपी है और इस पर हमने इंक लगा ली है स्टैम्प पैड से। अब हम इसको इस पर प्रेस करेंगे तो देखिए स्टार शेप बनता जा रहा है। स्टैम्प स्टैम्प पैड की इंक थोड़ी सी ड्राई हो चुकी है, इसलिए थोड़ा सा क्लियर नहीं आ रहा है, लेकिन अभी भी बन रहा है। चलिए रेड से बना कर देख लेते हैं पूरा फुल सर्किल। ये देखिए बन रहा है। आप उल्टी साइड से भी बना सकते हैं। ये देखिए मैं बनाकर दिखा रही हूँ। ये देखिए ये इस तरह का पूरा शेप बन जाता है। बच्चों को इससे काम करने में बहुत मज़ा आता है। इसमें कुछ दो स्टेंसिल्स भी दिए हैं जो कि स्पायरल शेप बना रहे हैं स्टैम्प पैड का यूज़ करने पर। इनसे हम बच्चों को इस तरह सिखा सकते हैं कि दो स्टार शेप बना दिए, प्लस थ्री स्टार शेप कर दिए, तो आप कितने स्टार शेप बनाएंगे? तो बच्चे बताएंगे आप पाँच स्टार शेप बनेंगे। अब नेक्स्ट है खेल मुद्रा प्ले मनी। इसमें टोटल अट्ठाईस सिक्के और बत्तीस नोट हैं। अब मैं इन्हें आपको ओपन करके दिखा रही हूँ। ये देखिए इसमें ये स्पेसिमेन नोट है, साथ ही किट जो है कुछ सिक्कों की भी दी गई है इसमें। ये सभी सिक्के और नोट बच्चों को ये समझाने के लिए हैं कि नोट का कंसेप्ट उनको क्लियर हो, साथ ही इससे वो जोड़ और घटाव भी सीख जाते हैं। मैं आपको आगे बताती हूँ कि कैसे वो जोड़ और घटाव का कंसेप्ट भी सीख पाएंगे इससे। तो ये वो कॉइन है जो इस किट में दिए गए हैं। सबसे पहले देखते हैं कौन सा। ये देखिए ये एक का कॉइन है, इसके बाद जो नेक्स्ट है वो भी एक का ही निकला है, एक का कॉइन है ये भी, और ये दो का कॉइन है। इस तरह और भी कॉइन दिए गए हैं। अब इनकी हेल्प से हम सीखेंगे कि बच्चे कैसे जोड़ना और घटाना भी सीखेंगे। अब मैं आपको ये कागज़ के नोट दिखा देती हूँ। इसमें ये देखिए, ये दस का नोट है। इसमें ये देखिए दस का नोट है। इसके बाद ये जो निकल रहा है वो पचास का है शायद, ये पचास का नोट है। अब मान लीजिए हमें बच्चों से पूछना है कि ग्यारह या बारह रुपये कैसे होगा, तो बच्चा एक दस का नोट रख देगा और ग्यारह रुपये के लिए एक एक का कॉइन और बारह के लिए एक के दो कॉइन रख देगा। और मान लीजिए हमने पूछा कि इक्यावन रुपये आप कैसे लिखेंगे, कैसे बनाएंगे, तो पचास का एक नोट लेकर और प्लस एक का एक कॉइन रख के वो बता देगा कि ये इक्यावन रुपये है। अब इसके बाद जो नेक्स्ट है वो है डोमिनो संख्या card, domino number cards. Total पचपन कार्ड्स हैं। ये देखिए इस तरह के कार्ड्स हैं, इनमें कुछ छोटे छोटे से होल्स बने हुए हैं और उन होल्स के नंबर, जैसे छः नंबर वाला दिख रहा है, ये आठ नंबर वाला दिख रहा है। सभी जो भी कार्ड्स हैं उन सब में छोटे छोटे होल्स हैं। बच्चा काउंट करके बताएगा कि इसमें कितने होल्स बने हैं। ये नौ नंबर वाला कार्ड हो गया। इसी तरह अब आठ और नौ कितना हो गया, सत्रह। अब इसका प्रयोग देखते हैं। मान लीजिए टीचर ने कहा कि सत्ताईस नंबर बनाना है, सत्ताईस का कार्ड दिया, अब टोटल सत्ताईस करना है, तो उसने एक सात नंबर वाला कार्ड लिया, एक तीन, तो ये दस हो गया, और ये नौ उन्नीस और आठ सत्ताईस। अब देखिए हो सकता है बच्चा आगे भी ले ले, उसे नहीं समझ में आया हो या जो भी है, तो उसने एक एक्स्ट्रा ले लिया, तो हम उसे समझा देंगे कि ये एक्स्ट्रा नहीं लेना है, टोटल हमें सत्ताईस करना है, तो इस तरह ये सत्ताईस हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं नेक्स्ट किट कौन सी निकल रही है इसमें से। ये है ब्लॉक्स। ये देखिए कुछ रंग बिरंगे ब्लॉक्स दिए गए हैं। इस तरह के ब्लॉक से तो हम पहले ही परिचित हैं। इन ब्लॉक की हेल्प से हम बच्चों को रंगों का ज्ञान और उसके साथ साथ संख्याओं का ज्ञान और जोड़ का ज्ञान आसानी से समझा सकते हैं। जैसे कि ये नीले रंग के ब्लॉक हम उठाकर उनसे पूछें कितने ब्लॉक हैं, तो बच्चा नीले रंग के दो ब्लॉक अलग कर देगा। इसके बाद ऑरेंज कलर के यानी नारंगी कलर के दो हो गए, और फिर ये पीले रंग के पाँच हो गए, और एक हो गया लाल रंग का। तो अब कुल कितने ब्लॉक्स हो गए, तो ये कुल हो गए दस ब्लॉक्स। तो इस तरह बच्चों को रंगों का और साथ के साथ संख्या में जोड़ का भी कंसेप्ट क्लियर हो जाता है। ये देखिए बच्चे कितने आनंद से खेल रहे हैं। इन ब्लॉक से उन्हें आनंद भी आता है, बच्चे थोड़ा सहज हो जाते हैं, उनको वातावरण अच्छा लगने लगता है।
अब ये जो नेक्स्ट है वो है घड़ी का डायल, एक डेमो है, इसमें पूरा डायल बना हुआ है, पूरी संख्याएँ लिखी हुई हैं घड़ी की, साथ ही इसमें सुई भी बनी हुई है, बड़ी सुई छोटी सुई। तो एक इनिशियल जो कंसेप्ट होता है कि बड़ी सुई मिनट की और छोटी सुई घंटे की होती है, उनको स्टार्टिंग से ये समझ में आ जाएगा। अब नेक्स्ट देख लेते हैं, ये एक रस्सी का टुकड़ा है जो कि एक मीटर लंबा है और मापन का इनिशियल कंसेप्ट समझाने के लिए ये इसमें दिया गया है। तो ये मैथ किट जो हम लोग को दी गई है बहुत ही अच्छी है, बच्चों के जो भी बेसिक कंसेप्ट्स हैं बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और कोशिश करूँगी और अच्छा कंसेप्ट समझाने की। अब जो कक्षा में गतिविधि करूँगी उसके भी वीडियो मैं आपके सामने लाऊंगी, तो मेरे चैनल पर बने रहिएगा। फिर मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.